शहर के आसपास के क्षेत्रों में आने जाने के लिए अब यात्रियों को परेशान नहीं होना पड़ेगा। इसके लिए एसटी महामंडल ने तैयारी कर ली है। इसके पहले चरण में करीब आठ मुख्य स्थानों के लिए सुबह छह से शाम सात बजे तक हर एक से दो घंटे के अंदर यात्रियों को उनकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए बसें उपलब्ध रहेगी। इसके लिए जितने मैन पावर की जरूरत पड़ेगी मंडल उपलब्ध कराएगा। अधिकारियों की कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा बसें एसटी कर्मियों की चलाएं। यह जानकारी एसटी महामंडल के विभागीय नियंत्रक नीलेश बेलसरे ने दी।
उन्होंने बताया कि निजी कंपनी के लोगों को फिलहाल सिलेक्टेड जगहों पर ही भेजा जाएगा। ऐसा करने के पीछे मंडल का मकसद रिस्क कम करना है। फिलहाल यात्रियों को अमरावती, चंद्रपुर, भंडारा, वर्धा के लिए हर एक से डेढ़ घंटे में सुबह छह से लेकर शाम सात बजे तक बसें उपलब्ध रहेगी। वहीं रामटेक, सावनेर, उमरेड, काटोल के लिए हर दो घंटे में सुबह आठ से लेकर शाम छह बजे तक बसें उपलब्ध रहेगी। इसके साथ ही यवतमाल, गढ़चिरौली, गोंदिया, साकोली, देवरी, हिंगनघाट, पांढरकवड़ा, वरुड और मोर्शी मार्ग पर दिन में करीब चार बसें यात्रियों की संख्या के अनुसार उपलब्ध रहेगी। विभागीय नियंत्रक के अनुसार यात्रियों की सुविधा के साथ कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सफर के दौरान उन्हें सुरक्षित मंजिल तक पहुंचाना भी मंडल का उद्देश्य है। इस दौरान बसों की किराया वसूली में होने वाली गड़बड़ी को रोकने के लिए भी हर मार्ग पर तीन चेक पोस्ट बनाए जाएंगे, जो यात्रियों की संख्या को चेक करके अपनी रिपोर्ट बनाएंगे। जहां गड़बड़ मिलेंगी वहां सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोषी कर्मी को तुरंत नौकरी से विदा कर एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। जिन कर्मचारियों को कारण बताओ नोटिस नहीं मिला है वे कर्मचारी अपनी नौकरी पर ज्वाइनिंग कर सकते हैं। विभागीय नियंत्रक के अनुसार उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाएगी। यह मंडल लिखकर दे चुका है, लेकिन जिन कर्मचारियों को नोटिस मिल चुका है उनके बारे में निर्णय सरकार या महामंडल का आलाकमान लेगा। मंडल के पास बसों की कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ कर्मचारियों की कमी है, जिसे कुछ ही दिनों बाद पूरा कर लिया जाएगा।
nagpur विभागात पूर्वी चारशे बसेस दैनंदिन धावायच्या. मागील संप कालावधीमध्ये वाहतूक पूर्णतः विस्कळीत झालेली होती. टप्प्याटप्प्याने आपण nagpur जिल्ह्याची वाहतूक सुरू केलेली आहे. सहा डिसेंबरपासून आपण बसेसला शुभारंभ केलेला आहे. सहा डिसेंबर दोन हजार एकवीसला आपण दोन बसेसनी सुरुवात केलेली होती. ती आज जवळपास पन्नास बसेसपर्यंत पोहोचली आहे. पण अजूनही वेळापत्रक किंवा त्या मार्गाच्या बसची हमी प्रवाशांना नाही आहे. ती त्यांना मिळावी या दृष्टीने आम्ही दिनांक पंधरा जानेवारी दोन हजार बावीसपासून एक नवा उपक्रम हाती घेतला आहे की काही जे प्रमुख मार्ग आहेत त्या मार्गाची वारंवारिता आम्ही निश्चित केली आहे, जेणेकरून प्रवाशांची कुठेही लुबाडणूक होणार नाही आणि प्रवाशांचा वेळ खोळंबला जाणार नाही. त्या अनुषंगाने अमरावती, चंद्रपूर आणि वर्धा या तीन प्रमुख मार्गावरती दर एक तासाला सकाळी सहा ते रात्री सात या वाजता आम्ही nagpur बसस्थानकावरून बसेस सोडणार.
त्याचप्रमाणे भंडारा रस्त्याला सकाळी सहा ते सात या वेळेला दर अर्ध्या तासाच्या फ्रिक्वेन्सीने बसेस सोडणार आहेत. इतर जे प्रमुख मार्ग आहेत त्याच्यामध्ये रामटेक, काटोल, उमरेड, सावनेर जे आहेत दर दोन तासाला तर निश्चित बस उपलब्ध राहील. त्याचप्रमाणे यवतमाळ, गडचिरोली, गोंदिया, साकोली, देवरी, हिंगणघाट, पांढरकवडा, वरुड, मोर्शी या भागावर सुद्धा दररोज किमान पाच ते सहा फेऱ्या आपण सोडणार आहेत. एखाद्या वेळेस जर प्रवाशांची गर्दी एखाद्या मार्गावर जास्त असली तर निश्चितच त्या मार्गावर त्वरित गाडी सोडण्यात येईल, जेणेकरून प्रवाशांना जास्त वेळ बसस्थानकावर चाचपत न राहता त्यांना त्याचा सुरक्षित आणि किफायतशीर प्रवास करता येईल.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.